जय जोहार दोस्तों, आज के इस वीडियो में प्रयोगशाला तकनीशियन और प्रयोगशाला सहायक एग्जाम से रिलेटेड BIOLOGY के टॉप 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ करेंगे। देखिएगा दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, मूलांकुर के अतिरिक्त पौधे के किसी भी भाग में विकसित होने वाली जड़ें कहलाती है, क्या कहलाती हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अपस्थानिक मूल कहलाती हैं। ठीक है, अगला सवाल देखेंगे, मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ें कहलाती है। देखिए जो मूलांकुर होता है उससे विकसित होने वाली जो जड़ें होती हैं वो मूसला जड़ें कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? तो मूसला जड़ें कहलाती हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, स्तंभ मूल यानी कि प्रॉप रूट होती हैं, क्या होती हैं? तो ऑप्शन है मूसला जड़ें होती हैं, पुलकित जड़ें होती हैं, शाखान्वित जड़ें होती हैं या फिर अपस्थानिक जड़ें होती हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा अपस्थानिक जड़ें होती हैं आपका स्तंभ मूल। अगला क्वेश्चन है, जड़ें विकसित होती हैं। ऑप्शन है दोस्तों प्रांकुर से विकसित होता है, मूलांकुर से होता है, तने से होता है या फिर पत्ती से होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मूलांकुर से। ठीक है, जो जड़ें होती हैं दोस्तों ये मूलांकुर से विकसित होती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न जोड़ों में से कौन सा गलत है पूछा है। तो देखेंगे शंक्वाकार जड़ प्याज को दिया हुआ है, यही पहला वाला ही गलत हो जाएगा। तर्क रूपी जड़ मूली, ये राइट हो जाएगा। कुंभी रूप जड़ सलजम, ये भी राइट हो जाएगा। श्वसन मूल मैंग्रोव पौधे, ये भी राइट हो जाएगा। That means इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसार का सबसे छोटा पुष्प है। देखिए संसार का जो सबसे छोटा पुष्प है उसे बुल्फिया कहते हैं। क्या कहते हैं संसार के सबसे छोटे पुष्प को? तो बुल्फिया। फूल गोभी में पौधों का उपयोगी भाग कौन सा है? देखिए जो फूल गोभी होता है, खाते ही होंगे आप लोग, इसमें जो पौधे का उपयोगी भाग होता है वो उसका ताजा पुष्प समूह होता है, ताजा पुष्प समूह। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा पुष्प है? तो देखिए दोस्तों विश्व का जो सबसे बड़ा पुष्प है वो कौन सा है? रेफ्लेसिया। रेफ्लेसिया विश्व का सबसे बड़ा पुष्प है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे वर्गीकी that means taxonomy का जनक कहा जाता है? देखिए टैक्सोनॉमी के जो जनक कहलाते हैं वो लीनियस कहलाते हैं। कौन है? तो लीनियस जो है वो टैक्सोनॉमी यानी कि वर्गीकी के जनक हैं। अगला क्वेश्चन है, बैंगन किस फूल कुल का पौधा है? देखिए दोस्तों जो बैंगन होता है ये सोलेनेसी कुल का पौधा है। किस कुल का पौधा है? तो सोलेनेसी कुल का पौधा है बैंगन। अगला क्वेश्चन है, अनाज वाले पौधे किस कुल से संबंधित हैं? देखिए जो अनाज वाले पौधे होते हैं ये ग्रामिनी कुल से संबंधित होते हैं। किस कुल से संबंधित होते हैं अनाज वाले पौधे पूछेगा तो ग्रामिनी कुल से संबंधित होते हैं। अगला सवाल है, विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है। तो देखेंगे ऑप्शन, नींबू, संतरा, आंवला या फिर मिर्च। देखिए नींबू भी है आपका, संतरा भी है, लेकिन जो आंवला है दोस्तों ये विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत होता है। अगला सवाल है, तंबाकू की पत्तियों में होता है। देखिए दोस्तों जो तंबाकू होता है उसकी पत्तियों में क्या होता है? तो इसकी पत्तियों में होता है निकोटीन। ठीक है, निकोटीन होता है। इसके कारण क्या होता है, जो तंबाकू करते हैं आप लोग देखे होंगे उसकी उन्हें लत लग जाती है।
सेल नाम किस जीव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? देखिए दोस्तों, जो सेल नाम था ये सबसे पहले रॉबर्ट हुक ने दिया था सेल। सेल that means क्या? कोशिका। अगला सवाल है, कौन सी रचना जंतु कोशिका को वनस्पति कोशिका से विभेदित करती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेंट्रियोल। ठीक है, सेंट्रियोल जो कोशिका होती है ये वनस्पति कोशिका से विभेदित कर देती है जंतु कोशिका को। नागफनी के प्रकाश संश्लेषी कार्य होता है। देखिए जो दोस्तों जो नागफनी होता है इसमें प्रकाश संश्लेषी कार्य कैसे होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पर्णकाय स्तंभ के द्वारा। पर्णकाय स्तंभ के द्वारा जो नागफनी होता है इसमें प्रकाश संश्लेषण के होता है। अगला का क्वेश्चन है, कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में निम्न में से कौन सा कार्य संपादित नहीं होगा? तो देखिए दोस्तों, यदि कोई कोशिका है, ठीक है, उसमें राइबोसोम की अनुपस्थिति में प्रोटीन संश्लेषण नहीं होता है। यदि माइटोकॉन्ड्रिया काम करना बंद कर दे, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया है आपके शरीर का, यदि वो काम करना बंद कर दे तो कोशिका में कौन सा कार्य नहीं हो पाएगा पूछा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भोजन का ऑक्सीकरण नहीं हो हो पाएगा यदि जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो काम करना बंद कर देगा तो। अगला क्वेश्चन है, कोशिका का ऊर्जा गृह that means power house किसको कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया को ही कोशिका का क्या कहा जाता है? ऊर्जा गृह या फिर पावर हाउस कहा जाता है। अगला सवाल है, कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? देखिए दोस्तों, जो कोशिका होता है इसमें प्रोटीन का संश्लेषण राइबोसोम में होता है, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, पादप कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरण कहलाता है। देखिए दोस्तों, कोई पादप कोशिका है उसके बाहरी आवरण को क्या कहते हैं? उसके बाहरी आवरण को तो कोशिका भित्ति कहते हैं। ठीक है, कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरण क्या कहलाता है? तो कोशिका भित्ति कहलाता है। अगला सवाल है, कोशिका की आत्महत्या की थैली, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, कोशिका की जो आत्महत्या की थैली होती है दोस्तों, ये लाइसोसोम को कहा जाता है। किसे? तो लाइसोसोम को कोशिका की आत्महत्या की थैली कहते हैं। अगला सवाल है, माइटोकॉन्ड्रिया किसमें अनुपस्थित होता है? देखेंगे यीस्ट में, कवक में, जीवाणु में या फिर हरे शैवाल। तो राइट आंसर हो जाएगा जीवाणु। जो जीवाणु होता है दोस्तों इसमें माइटोकॉन्ड्रिया अनुपस्थित होता है। अगला सवाल है, जीव द्रव्य प्रोटोप्लाज्म शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पुरकिंजे। पुरकिंजे जो था दोस्तों इसने जीव द्रव्य शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। अगला सवाल है, जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, यह किसका कथन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हेक्सले। ठीक है, हेक्सले जो साइंटिस्ट था इसने बोला था कि जो जीव द्रव्य होता है ये जीवन का आधार है। ठीक है, जीवन का क्या है? भौतिक आधार है। अगला है, डीएनए के द्विहेलिक्स प्रारूपी को पहली बार किसने प्रस्तावित किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वाटसन तथा क्रिक ने, ऑप्शन नंबर ए। अगला है, न्यूक्लियस की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? देखिए जो न्यूक्लियस है दोस्तों इसकी खोज सर्वप्रथम की थी ब्राउन ने। किसने किया था इसकी खोज? तो ब्राउन ने इसका खोज किया था। कोशिका की क्रियात्मक गतिविधि नियंत्रण होती है कहाँ पे? तो केंद्रिका द्वारा, माइटोकॉन्ड्रिया द्वारा, जीव द्रव्य द्वारा या फिर केंद्रक के द्वारा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केंद्रक के द्वारा जो कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां होती हैं वो नियंत्रित होती हैं। अगला क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी शब्द को सर्वप्रथम प्रतिपादित करने का श्रेय किसको जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रीटर को। ठीक है, जो रीटर थे दोस्तों इनको पारिस्थितिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रतिपादित करने का श्रेय जाता है इनको। ठीक है, अगला सवाल देखेंगे, पारिस्थितिकी निम्नलिखित के बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जीव और वातावरण। जो पारिस्थितिकी है, जो पारिस्थितिक तंत्र है, ठीक है, वो जीव और वातावरण के बीच एक क्या है, पारस्परिक संबंध है। सौ पारिस्थितिकी का अभिप्राय है, तो देखिए सौ पारिस्थितिकी, इसका अभिप्राय होता है व्यक्तिगत जीवधारी का पारिस्थितिकी अध्ययन। अगला क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र शब्दावली किसने प्रस्तुत की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टेंसले। जो टेंसले था दोस्तों इसने पारिस्थितिक तंत्र शब्दावली का प्रस्तुत किया था। किसी पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह के बारे में निम्न में से कौन सी श्रृंखला सही है? तो देखेंगे, तो देखिए एक तो उत्पादक, दूसरा उपभोक्ता और तीसरा क्या होता है, अपघटक। That means C option इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का जो प्रवाह होता है दोस्तों वो सबसे पहले उत्पादक होता है, फिर उपभोक्ता, उपभोक्ता के बाद अपघटक। अगला है, खाद्य श्रृंखला फूड चैन बनती है। कैसे बनती है खाद्य श्रृंखला? तो देखिए उत्पादक होगा, ठीक है, उत्पादक के बाद क्या होगा कि एक उपभोक्ता होगा जो उसको उपभोग करेगा, इसके बाद अपघटक होगा जो क्या करेगा, उसे सड़ाएगा गलाएगा। That means option number A, उत्पादक, उपभोक्ता एवं अपघटकों से खाद्य श्रृंखला जो फूड चैन है वो बनती है। अगला क्वेश्चन है, किसी श्रृंखला में प्राथमिक उपभोक्ता होता है। देखिए कोई श्रृंखला है उसमें प्राथमिक उपभोक्ता कौन होता है? तो शाकाहारी जीव होते हैं। ठीक है, शाकाहारी जो जीव होते हैं वो सबसे पहले प्राथमिक उपभोक्ता में आते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसी पारिस्थितिकी किसी परितंत्र में उत्पादकों का कार्य होता है। क्या कार्य होता है कृषि परितंत्र में उत्पादकों का जो कार्य होता है ये सौर ऊर्जा को पकड़ना एवं इससे रासायनिक ऊर्जा में बदलना। अगला क्वेश्चन है, परितंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक या मुख्य स्रोत होता है। क्या होता है? तो सूर्य का प्रकाश। ठीक है, जो सूर्य का प्रकाश होता है दोस्तों ये परितंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक या फिर मुख्य स्रोत होता है। अगला सवाल है, बाढ़ को रोका जा सकता है। देखिए बाढ़ अगर आ गया तो उसे कैसे रोका जा सकता है, तो देखिए नदियों पर बांध बनाकर या फिर वृक्षारोपण करके ही बाढ़ को रोका जा सकता है। आप देखे होंगे जहां पर पेड़ वगैरह पूरा काट दिया जाता है वहां पर बाढ़ का काफ़ी खतरा रहता है। जैसे दिल्ली दिल्ली के इलाके हो गए, ठीक है, ज़्यादातर वहाँ पर क्या है, बिल्डिंग्स है, इसलिए वहाँ पर बाढ़ का खतरा सबसे ज़्यादा रहता है। अगला देखिएगा, मुख्यतः मैनग्रोव वाली ज्वारीय वन कहाँ पाए जाते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जो सुंदरवन डेल्टा होता है यहाँ पर मैनग्रोव वाली ज्वारीय वन पाए जाते हैं। अगला है, अनुवांशिकता के जनक हैं, तो देखिए अनुवांशिकता के जो जनक है दोस्तों कौन है, तो मेंडल। सबको पता होगा कि जो मेंडल थे ये अनुवांशिकता के जनक हैं। अगला क्वेश्चन है, अनुवांशिकी इकाइयां हैं, क्या है, तो क्रोमोसोम, राइबोसोम, जीन या फिर लाइसोसोम। तो राइट आंसर हो जाएगा जीन। जीन जो है दोस्तों ये अनुवांशिकता की इकाई होती है। अगला क्वेश्चन है, अनुवांशिक यूनिट अर्थात जीन होते हैं, क्या होते हैं, केंद्रीय झिल्ली में, गुणसूत्रों में होते हैं, लाइसोसोम में होते हैं या फिर कोशिका कला में। तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, गुणसूत्र जो होते हैं इसमें अनुवांशिक यूनिट that means gene होते हैं। अगला क्वेश्चन, जीन है, ऑप्शन है दोस्तों यकृत का एक भाग है, आरएनए का एक भाग है, क्रोमोसोम का एक भाग है, तो नहीं, डीएनए का एक भाग होता है, ठीक है। जीन क्या होता है कि डीएनए जो होता है उसका एक भाग होता है। अगला है, सबसे पहले प्रयोगशाला में जीन का संश्लेषण करने वाले वैज्ञानिक हैं, कौन थे, तो राइट आंसर हो जाएगा खुराना, ठीक है। जो खुराना थे दोस्तों इन्होंने सबसे पहले प्रयोगशाला में जीन का क्या किया था, संश्लेषण। अगला क्वेश्चन है, एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत किसने दिया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बीडल व टेटम। बीडल व टेटम जो थे दोस्तों इन दोनों ने क्या किया था कि जीन एक एक जीन एक एंजाइम का सिद्धांत दिया था। अगला क्वेश्चन है, कोशिका में पाया जाने वाला अनुवांशिक पदार्थ है, क्या होता है दोस्तों, डीएनए, आरएनए, प्रोटीन या फिर कार्बोहाइड्रेट। तो राइट आंसर हो जाएगा डीएनए, ठीक है। कोशिका में पाया जाने वाला जो अनुवांशिक पदार्थ होता है ये डीएनए होता है। अगला क्वेश्चन है, किस कारण एक माता पिता की सभी संतानें जो होती हैं एक समान नहीं होती हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अनुवांशिक भिन्नता के कारण और वातावरण भिन्नता के कारण, ठीक है। यानी कि ए और बी किसी किस कारण पूछा है कि माता पिता की सभी संतानें एक समान नहीं होती है, तो अनुवांशिक भिन्नता के कारण और वातावरण भिन्नता के कारण जो माता पिता की सभी संतानें होती हैं वो एक समान नहीं होती हैं। मनुष्य में द्विगुणित क्रोमोसोम की संख्या होती है, कितनी होती है, तो तेईस होती है। मनुष्य में जो द्विगुणित क्रोमोसोम की संख्या होती है दोस्तों ये तेईस होती है। अगला देखिएगा, पुरुष में पुरुषत्व के लिए कौन सा गुणसूत्री संयोजन उत्तरदायी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक्स वाई, ठीक है। एक्स वाई जो संयोजन है दोस्तों ये पुरुषत्व के लिए, पुरुष में पुरुषत्व के लिए कौन से गुणसूत्री संयोजन उत्तरदायी है, तो एक्स वाई। अगला क्वेश्चन है, एक सामान्य शरीर कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 46 होता है, ठीक है। एक सामान्य शरीर की जो कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या होती है 46 होती है। अगला है, मनुष्य में कौन से क्रोमोसोम के मिलने से बालक का जन्म होता है? तो देखिए बालक का जन्म कैसे होता है पूछा है, ठीक है। तो देखिएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कि पुरुष का क्या हो, वाई हो और स्त्री का एक्स हो, तो क्या हो जाता है आपका बालक का जन्म होता है। अगला सवाल है, जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया? तो देखिए जो जैव विकास था दोस्तों, इसको सबसे पहले जो लैमार्क थे इन्होंने समझाया था। अगला क्वेश्चन है, मलेरिया परजीवी तथा अमीबा को किस श्रेणी में रखा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रोटोजोआ। म, म, मलेरिया परजीवी तथा अमीबा को क्या प्रोटोजोआ की श्रेणी में रखा जाता है। निम्न में से किसकी आकृति निश्चित नहीं होती है? देखेंगे पैरामीशियम की, युगलिना की, ट्रिपैनोसोमा की या फिर अमीबा की। तो राइट आंसर हो जाएगा अमीबा जो होता है दोस्तों, इसकी जो आकृति होती है वो कोई निश्चित नहीं होती है। अगला क्वेश्चन है, चप्पल की आकृति का जंतु। देखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। आपके एग्जाम टाइम पे आप लोग इलेवन ट्वेल्थ में पढ़े होंगे, चप्पल टाइप का दिखता था, ठीक है। क्या दिखता था दोस्तों? तो आपका जो पैरामीशियम है ये चप्पल की आकृति का दिखता है, ठीक है, चप्पल का आकृति का दिखता है पैरामीशियम। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अमीबा का प्रचलन अंग है। देखिए जो अमीबा का प्रचलन अंग होता है ये कुटपाद होता है। अगला है, हरा प्रोटोजोआ के नाम से जाना जाता है। तो देखिए जो हरा प्रोटोजोआ के नाम से जाना जाता है वो युगलिना, युगलिना को हरा प्रोटोजोआ के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में एंट अमीबा के लिए हिस्टोलिटिका कहाँ पाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा आंत में, ठीक है। आंत में मनुष्य की शरीर में एंट अमीबा के लिए जो हिस्टोलिका होता है वो आंत में पाया जाता है। निद्रा रोग पैदा करता है, कैसे पैदा करता है निद्रा रोग? तो देखिए ट्रिपैनोसोमा जो होता है ये निद्रा रोग पैदा करता है। अगला है, स्पंज के सिरे पर स्थित बड़ा छिद्र कहलाता है, क्या कहलाता है? तो अस्कुलम कहलाता है। स्पंज के जो सिरे पर स्थित जो बड़ा छिद्र होता है दोस्तों उसे अस्कुलम कहते हैं। अगला है, सिलेंट्रेटा संघ को एनी किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों निडेरिया के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस में रक्त नहीं होता है किंतु श्वसन करता है? कौन है वो जंतु जिसमें क्या होता है कि रक्त तो नहीं होता है लेकिन वो श्वसन करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रा, ऑप्शन नंबर सी। एकमात्र सर्प जो घोंसला बनाता है, कौन सा एकमात्र सर्प है जो कि घोंसला बनाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा नागराज, ठीक है, नागराज क्या कहते हैं इसे? King cobra. King cobra जो है दोस्तों ये आपका क्या होता है, एकमात्र सर्प है जो कि घोंसला बनाता है। जैव विकास के संदर्भ में सांपों में अंगों का लोप होने का स्पष्ट किया जाता है, कैसे? तो राइट आंसर हो जाएगा अंगों का उपभोग तथा अनुपयोग किए जाने से। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है बोला है, ठीक है। तो देखते हैं कथन, सभी इकाइनोडर्मस क्या होते हैं? सजीव प्रजनक होते हैं, ये कथन राइट हो जाएगा। गोल कृमि में कोई परिसंचरण तंत्र नहीं होता है, ये कथन गलत हो जाएगा। अस्थिर मछलियों में बतासे आमतौर में से विद्यमान होता है, ये भी गलत हो जाएगा। उपस्थित मछलियों में निषेचन आंतरिक होता है, ये कथन भी गलत हो जाएगा। That means इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। सभी जो इकाइनोडर्मस होते हैं वो क्या होते हैं? सजीव प्रजनक होते हैं, कुछ अपवाद हो सकते हैं। अगला सवाल देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है बोला है, ठीक है। तो देखिएगा कौन सा कथन सही है, तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका विषाणु सम एकल तंतु और आर आर एन अणु से बने होते हैं, ठीक है। ये कथन जो होगा आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है ऑक्टोपस, देखेंगे क्या है ऑक्टोपस। एक संधिपाद आर्थ्रोपोड है, इकाइनोडर्मस है, एक हेमिकार्डेट है या फिर एक मोलस्क है। तो राइट आंसर हो जाएगा एक मोलस्क होता है आपका ऑक्टोपस। अगला क्वेश्चन है डुगोंग नामक समुद्री जीव जो कि विलोपन की कगार पर है क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्तनधारी है, ठीक है। देखिए दोस्तों जो डुगोंग नामक समुद्री जीव है ये विलोपन की कगार पर है, ठीक है, जो कि स्तनधारी जीव है। अगला सवाल है निम्नलिखित में से कौन सा एक जीव अन्य तीन जीवों के वर्ग का नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा केकड़ा। जो केकड़ा है दोस्तों ये अन्य तीन जीवों के वर्ग का नहीं है। That means ना तो बिच्छू वर्ग का है, वरिथु वर्ग का है और ना ही मकड़ी। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा समजात अंग है? तो देखेंगे समजात अंग पूछा है, ठीक है। कीटों एवं कीटों एवं पक्षियों का पंख ये तो नहीं होता है। इसके बाद है मछली एवं बिल्ली की पूंछ, ये भी समजात अंग नहीं है। मगर की त्वचा और पक्षियों की पंख ये भी नहीं है। घोड़े एवं आदमी का अग्रपाद, ये राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कौन सा समजात अंग है? तो घोड़ा और आदमी का जो अग्रपाद होता है ये दोनों ही समजात अंग हैं। अगला क्वेश्चन, डार्विन फिंजिज का प्रयोग किस पर समूह के लिए किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा पक्षियों के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है जीवाणु भोजी किसके द्वारा खोजा गया था? तो देखिए दोस्तों जो जीवाणु भोजी था ये खोजा गया था फेलिक्स डी हेरेल एवं फ्रेडिट ट्वाट के द्वारा, ठीक है, द्वाट के द्वारा। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा कीट मनुष्यों में निर्दालु निद्रालु व्याधि फैलाता है परंतु वह अन्य जीवों के लिए निरापद है और अफ्रीका में बेस्ट गेम वार्डन कहलाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका सीसी मक्खी, ठीक है, कौन सी? तो सीसी मक्खी। फार्मिक अम्ल किसके द्वारा उत्पादित किया जाता है? देखिए दोस्तों जो फार्मिक अम्ल होता है ये लाल चींटी के द्वारा उत्पादित किया जाता है। अगला सवाल है केंचुए की पृष्ठीय रुधिर वाहिका में रक्त का प्रवाह किस ओर होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका अग्रगामी में, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। जो केचुएं होती हैं उसमें पृष्ठीय रुधिर वाहिका वाहिका में रक्त का प्रवाह किस ओर होता है? तो अग्रगामी में होता है। अगला क्वेश्चन है नर मच्छर अपना भोजन यहाँ से लाते हैं। कहाँ से लाते हैं? मनुष्य का रक्त से लाते हैं, रक्त तो पीते ही हैं, देखे होंगे। अप्रवाही जल से लाते हैं, पादपों का रस से लाते हैं, पशुफल एवं अन्य मलबा से लाते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा पादपों का रस से लेकर आते हैं। ठीक है, जो नर मच्छर होते हैं अपना भोजन कहाँ से, यहाँ कहाँ से लाते हैं? पादपों का रस से। अगला सवाल है दोस्तों, पक्षियों को उड़ने से रोकने की प्रक्रिया कहलाती है। क्या कहलाती है? तो ब्रेलिंग कहलाती है, पशुओं को, पक्षियों को उड़ने से रोकने की जो प्रक्रिया होती है। अगला क्वेश्चन है, कॉड नाम किस निम्न में से किसकी किस्म है? तो राइट आंसर हो जाएगा मछली की। ठीक है, जो कॉड किस्म है दोस्तों ये मछली की किस्म है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से विशालतम स्तनधारी कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा व्हेल। जो व्हेल होता है दोस्तों ये विशालतम स्तनधारी जीव है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, वह उत्तक जो द्वितीयक वृद्धि के लिए उत्तरदायी है, कौन सा उत्तक है? तो राइट आंसर हो जाएगा कैम्बियम। दोस्तों जो कैम्बियम होता है ये द्वितीयक वृद्धि के लिए उत्तरदायी होता है। अगला सवाल देखेंगे, मानव की आंत में पाए जाने वाला जीवाणु है। देखिए दोस्तों जो मानव की आंत में पाए जाना जीव, वाला जीवाणु होता है वो एसररिसिया कोलाई होता है। ठीक है, अगला सवाल है, तपेदिक that means TB जो होता है ये उत्पन्न करने वाला जीवाणु है। कौन सा जीवाणु होता है जो टीबी उत्पन्न करता है? तो माइकोबैक्टीरियम जो होता है ये तपेदिक टीबी उत्पन्न करता है। अगला सवाल है, भोजन की विषाक्तता उत्पन्न होती है, कैसे होती है भोजन की विषाक्तता उत्पन्न? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम द्वारा क्या होता है कि भोजन की विषाक्तता उत्पन्न होती है। अगला है, एंटीबायोटिक्स अधिकांशतः प्राप्त होते हैं, कहाँ से प्राप्त होते हैं? तो जीवाणुओं से प्राप्त होते हैं एंटीबायोटिक्स अधिकांशतः। ठीक है, अगला है, दही जमाने में निम्नलिखित में से किस सूक्ष्म जीव का प्रयोग किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लैक्टोबैसिलस का। ठीक है, दही जमाने के लिए किस सूक्ष्म जीव का प्रयोग किया जाता है? तो लैक्टोबैसिलस का प्रयोग किया जाता है। अगला है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा बैक्टीरिया के द्वारा। दूध जो होता है दोस्तों ये बैक्टीरिया के द्वारा खट्टा होता है। अगला क्वेश्चन है, वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है क्या कहलाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा फाइकोलॉजी। ठीक है, वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है उसे फाइकोलॉजी कहते हैं। अगला देखिएगा दोस्तों, शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो देखिए शैवालों की जो कोशिका भित्ति होती है ये सेल्यूलेज की बनी होती है। अगला क्वेश्चन है, जंतु और उसके आसपास के वातावरण संबंधी अध्ययन को क्या कहते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा पारिस्थितिकी। ठीक है, पारिस्थितिकी कहा जाता है जंतु और उसके आसपास के वातावरण के अध्ययन को। अगला क्वेश्चन है, मांसपेशियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो देखिए मांसपेशियों मायोलॉजी कहलाता है। ठीक है, म से मांस, म से मायोलॉजी। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या का अध्ययन पूछा है, क्या कहलाता है जनसंख्या का अध्ययन? तो डेमोग्राफी कहलाता है जनसंख्या का अध्ययन। अगला क्वेश्चन है, मधुमक्खियों का पालन क्या कहलाता है? तो देखिए मधुमक्खियों का पालन कहलाता है एपीकल्चर। अगला क्वेश्चन है, रेशम पालन क्या कहलाता है? तो देखिए रेशम पालन काफी एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है, रेशम पालन, कीट पालन, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका सेरीकल्चर कहलाता है रेशम कीट पालन। अगला क्वेश्चन है, ऊतकों की रचना के अध्ययन से संबंधित विज्ञान कहलाता है, क्या कहलाता है? तो हिस्टोलॉजी कहलाता है ऊतकों की रचना के अध्ययन से संबंधित विज्ञान। अगला क्वेश्चन है, विज्ञान की वह शाखा जिसमें न्यूरोलॉजी से कौन सा अंग का अध्ययन किया जाता है? विज्ञान की वह शाखा न्यूरोलॉजी से कौन सा अंग का अध्ययन किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा इस स्नायु तंत्र से, ठीक है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thank you.